इस ध्याय में अभी तक हमने भारत के की विदेश नीती के विभिन पहलूं को समझने की कोशिश की उससे मुखातिर होने की कोशिश की और इस प्रक्रिया में हमने कुछ एक दो बातें अच्छी तरह समझ लिए पहला की विदेश नीती की जो आधार उसे नहरू ने दिया और इसके साथी साथ विदेश नीती का आधार गुट निर्पेक्ष्टा हम ये भी कह सकते हैं इसमें कोई अतिश्योग तो नहीं होगी कि भारत की गुट निर्पेक्ष्टा की नीती की विकास गाथा ही भारत की विदेश नीती की विकास की कहानी है किसी भी प्रधान मंत्री ने गुट निर्पेक्ष्टा की नीती का भारत में विरोधनी किया और बलकि उसे आगे ही बढ़ाया उसे समर्थन ही दिया ये कुल मिलाकर हमारी इस विदेश नीती के अध्यन का निचोड है अब यदि गुट निर्पेक्ष्टा हमारे लिए इतनी महत्पूर्ण थी और है जिस पर सभी प्रधान मंत्रियों ने जिसका समर्थन किया है उसके बारे में थोड़ा साम और समलने की कोशिश करें अर्थात विश्व राजनीती में गुट निर्पेक्ष्ट आंदोलन की उपलब्धियां या विश्व राजनीती में गुट निर्पेक्ष्ट आंदोलन का महत्व और योगदान गुट निर्पेक्ष्टा के अधार पर क्या क्या उपलब्धियां हमें हासिल हुई इसको हम थोड़ा बिंदुवार देखें तो अंतर राश्टी जगत में इसकी क्या उप्लब्ती रही अंतर राश्टी जगत में विश्व राजनीती में पहला विश्व शान्ती के खेत्र में स्विक्त राश्ट संग को भरपूर सहयो जब भी स्विक्त राश्चंग के सामने ऐसे मसले आये विवादित मसले दो महाशक्तियों के बीच के जगडे तो गुट निर्पेक्ष अंदूलन किक्ते जुलो हुए देशों ने स्विक्त राश्चंग के नजरिये का साथ दिया यह एक बहुत महत्पूर्ण बात है यहने स्विक्त राश्चंग अपनी ताकत के लिए काफी कुछ गुट निर्पेक्ष राश्चंग के समर्थन पर निर्भर था यह वो काल था दूसरी महत्पूर्ण उपलब दी दोनों महाशक्तियों के बीच में जो शीत युद चल रहा था उस शीत युद को ना केवल रोकने में बलकि उसे समाप्त करने में गुट निर्पेक्ष राश्चंग की बहुत आहम भूमिका रही है क्योंकि यह दोनों ही महाशक्तियां देख ली वो देख चुकी थी कि लगवख सौ से ज़्यादा देश उनके साथ नहीं है और इस वकार विश्व का एक बहुत बड़ा तबका इन दोनों देशों के इन दोनों महाशक्तियों के पिछलगू के रूप में काम नहीं करना चाहता और एक अपना अलग अस्तित्व बनाना चाहता है तो इस पकार शीद्व को समाप करने में इनका योगदान गुट निर्पिक्षता का योगदान तीसरी उपलब्दी या तीसरा महत्व तृती शक्ति के रूप में गुट निर्पिक्षत जो उभरा उसने तृती विश्व का खत्रा टाल दिया पहली विश्व शक्ति तो अमेरिका दूसरी विश्व शक्ति सोवियत खेमा तीसरी शक्ति के रूप में उभर कर उसने जो बुलंदियां पाएं जो अपनी आवाद उठाई उसका परणाम क्या हुआ कि ये एक गुट निर्पेक्ष अंदूलन का जो गुट था इसका दबाव इतना ज़्यादा था कि हमेशा इन दो महाशक्तियों पर तृती विश्व को टालने के लिए दबाव बनाने में हमेशा सफल रहे गुट निर्पेक्ष अंदूलन की आवाज को ये दोनों महाशक्तियां अनसुना नहीं कर सकती थी तो विश्वद के खतरे को टालने में सफल होना ये काफी हद तक गुट निर्पेक्ष अंदूलन की उपलब्दी माना जा सकता चौथा निशास्त्री करण के ख्षेत्र में गुट निर्पेक्ष अंदूलन की भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता पाँचवा, निश्रस्त्री करण का क्यारत है, निश्रस्त्री करण जता है मैंने पूर में बताया, परमाणों हथियारों के उत्पादन को बंद करना, और जो पहले से जिनका उत्पादन हो चुका है, उन्हें नश्ट करना, क्योंकि पहले से जो उत्पादन हो चुके हैं, ऐसे परमाणों हथियारों के संख्या भी बहुत ज़्यादा थी, तो इन दोनों लक्षों की प्राप्ति में काफी कुछ भूमिका, अहम भूमिका, गुट निर्पेक्ष अंदोलन से संबंदित देशों निभाई है, पांचव और विकसित राष्ट्रों के बीच, नवोधित निर्धन राष्ट्रों के बीच, आर्थिक सहयोग और विकास, इसमें काफी कुछ योगदान गुट निर्पेक्ष देशों का रहा है, क्योंकि ये सभी देश लगबग एक श्रिणी के थे, तो एक दूसरे के साथ सहयोग के आधार पर इन दोशों ने अपने विकास को सुनिश्चित किया, और इसका श्रिए गुट निर्पेक्ष अंदुलन को जाता है, अगली सफलता, अगली उपलब्धी, नवोधित राष्ट्रों को महाशक्तियों के चंगुल से बचाया रखना और उन्हें स्वतंत्र रूप से अपने विचार रखने की आजादी दे ला हूँ, ये गुट निर्पेक्ष अंदुलन की बहुत बड़ी उपलब दिया है, कि जो नए राष्ट थे, दिख भ्रमित थे, दो शक्तियों के बीच में पिसने की संभावना से गुजर रहे थे, उन राष्ट्रों को इनके चंगुल से बचाय रखने में गुट निर्पेक्ष अं रास्ता मिला, उस रास्ते को दिखाने का काफी कुछ रे गुट निर्पेक्ष अंदुलन को जाता है, इस परकार कुल मिलाकर हम कह सकते हैं, कि गुट निर्पेक्ष अंदुलन एक बहुत सफल अंदुलन रहा, और इसका सूत्रधार भारत, भारत ही विश्व का पहला है जिसने अंतरराश्टी राजनीति में गुट निर्पेक्षता की अवधारणा को प्रतिपादिद किया था इसके सिध्धानतों की व्याक्या की थी इसका प्रचार प्रसार किया था और ये कहने कि और ये सफलता पूरवक साबित किया कि गुट निर्पेक्षता कायरता नहीं है गुट निर्पेक्षता तटस्ता नहीं है गुट निर्पेक्षता भै नहीं है बलकि गुट निर्पेक्ष होने के लिए अंदरूनी साहस की जरूरत है और जो देश गुट निर् शक्तियों के दबाओ को वो ना केवल जेल सकें बलकि उनके खिलाफ सुतंतर आवाज उठा सकें गुट निर्पेक्सा के मूल सुध्धानतों को लागू करने का श्रे पंडे जवालाल नहरू को जाता है और इस पकार भारत को गुट निर्पेक्सांदोलन के प्रणेता के और ज्यादा महत्पूर्ण बनाया विश्व शान्ति के यदि बात करें शीत रुदि के काल में और उसके बात के काल में भी तो इसमें कोई दो मत नहीं कि विश्व के सभी राष्ट इस बात से सहमत होंगे कि इस विश्व शान्ति का काफी को श्रे गुट द्रुवी व्यवस्था या दो गुटी व्यवस्था समाप्त हो गई हो आज भले ही विश्वराजनीत के मंच पर दो खेमे न दिखाए दे रहूं फिर भी गुट निर्पेक्ष आंदोलन की सार्थकता बनी है जसकी तस आतंकवाद का विरोध परमाणु निशस्त्री करण का समर्थन एक दुरुवी व्यस्था में अमेरिकी वर्चस्व अमेरिकी दादागिरी का विरोध नव उपनिवेश वाद के तहत शोशन का विरोध गुट निर्पेक्ष देशों में आर्थिक तक्नीकी और सांस स्कृतिक विकास ये कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिस पर अभी भी गुट निर्पेक्ष आंदोलन की महत्ता गुट निर्पेक्ष आंदोलन की जरूरत बनी हुई है ये बिंदु बड़े महत्पूर्ण है वर्तमान परिप्रेक्ष में गुट निर्पेक्ष आंदोलन ने भी अपनी प्राथमिक्ताओं को कुछ बदला है और ज्यादा प्रासंगिक बनाया है और ऐसा करते हुए गुट निर्पेक्ष आंदोलन आज भी उतना ही प्रासंगिक बना हुआ जितना पहले था जिन प्रात्मिक्ताओं का मैंने जिक्र किया जहां पर वे प्रात्मिक्ताओं वर्तमान अंतराश्टी राजनीति का वर्तमान अंतराश्टी मुद्दों का एक पिटारा है और इनको धीरे धीरे निश्यस्त्री करण को एक अमेरिकी वर्चस्व को उसके अलावा आतंकवाद को इन सब को समाप्त करने में निश्यस्त्री करण को लागू करने में गुट निर्पेक्ष आंदोलन से जुड़ोवे देश आहम भूमिका निभा रहे हैं कमजोर राश्टों को स्वतंत रूप से विदेश निति का निर्धारन करने का जो मौका मिला है वो तो एक बहुत महत्पूर्ण बिंदु है नए स्वतंत राश जैसे जैसे आ रहे हैं उनको स्वतंत रूप से विदेश नीति का निर्धारन करने की प्रेड़ना गुट निर्पेक्ष आंदोलन से मिलती रहती है गुटी दबाओं से अलग रहके काम करने की जो प्रेड़ना इन नए भरते हुए राश्ट्रों को मिलती है वो गुट निर्पेक्ष आंदोलन से मिलती है और जब तक ये सब होता रहेगा तब तक गुट निर्पेक्ष आंदोलन प्रासंगिक बना रहेगा इस रूप में तो हम कह सकते हैं कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन की उपयोगिता अनंतकाल तक है निरंतर है सतत है गुट निर्पेक्ष्टा का प्रमुक लक्षण है विदेश नीति की स्वतंतरता जब तक राष्ट्र में राष्ट्रों की विदेश नीति है और विदेश नीति को हर राष्ट्र स्वतंतर रखना चाहता है इस स्वतंतर रखने की जो तमन्ना इन राष्ट्रों में है उस तमन्ना को बरकरार रखने और उसको सच्चाई में बदलने में गुट निर्पेक्ष आंदोलन की बहुत सार्थक भूमिका रही है इससे नकारा नहीं जा सकता गुट निर्पेक्ष आंदोलन की सफलताओं का हमने विस्तार से जिक्र किया उसकी प्रासंगिक्ता पर उठे हुए सवाल उठते हुए सवाल उसका भी हमने जवाब दिया लेकिन इसका अर्थ यह नहीं कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन के साथ सब कुछ अच्छा था कुछ ऐसी घटनाएं भी हैं कुछ ऐसे घटना करम भी हैं जिससे हम गुट निर्पेक्ष आंदोलन की असफलताओं के रूप में देख सकते हैं गुट निर्पेक्ष आंदोलन की असफलताओं की अधी बात करें तो उसमें सबसे प्रमुक असफलता जिसका गुट निर्पेक्ष ताके विरोध करने वाले लोग बार बार जिसकी बारे में बात करते हैं वो यह कि यह आंदोलन अंतरराश्टी राजनीती को कोई नई दिशा नहीं दे सका अर्थात इनके कहने का ताथ पर यह है कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन मात्र दो गुटों के प्रभाव से दूर रहने दबाव से दूर रहने तक ही सीमित रहा लेकिन अपने तई स्वैम में इसने अंतरराश्टी राजनीती को एक नई दिशा नहीं दी इस हर तक यह अचफल है दूसरा बिंदू गुट निर्पेक्षता से राश्टी सुरक्षा तो स्थापित नहीं हो सकती ये बात साबित हुए 1962 के युद्ध से 1962 के युद्ध के समय अनेक गुट निर्पेक देशों की भारत के साथ कोई सहान उभूती नहीं थी अनेक पश्चमी राश्टों ने भारत की तुरिच सहायता के लिए हाद बढ़ाया जबकि वे लोग इस आंदोलन के सदस्य नहीं थे अर्थात ये बात स्पष्ट है कि चीन से जब हमला होता है भारत पर तो गुट निर्पेक आंदोलन के मंच के बहुत से देश अपनी आवाद चीन के खिलाफ मुखर नहीं करते और उस हद तक गुट निर्पेक आंदोलन की एकता मातर एक डिखावा है ऐसा सपष्ट हो जाता है दूसरी और ऐसे देश जो गुट निर्पेक आंदोलन के सदस्य नहीं थे ऐसे कुछ पश्चिमी देश भारत के पक्ष में सामने आते हैं भारत की साहता के लिए भारत के मदद के लिए जो गुट निर्पेक आंदोलन से नहीं जुरे थे लेकिन उन्होंने भारत का समर्थन किया तो इस पकार ये बास पश्ट है कि गुट निर्पेक श्चिता से ही राष्टी सुरक्षा स्थापित नहीं हो सकती तीसरा गुट निर्पेक श्चिता आंदोलन जैसा कि मैंने पूर में बताया इसका कोई संस्था गद धाचा नहीं है कोई स्थाई इसका कारियाल है स्थाई ऐसा कोई ख्षेतर नहीं है इस आंदोलन को एक तरीके से सुसंगठित रूप नहीं दिया जा सका एक और्गनाईजड इसका सिस्टेम तैयार नहीं हो सका ये आलोचना का तीसरा कारण है चौथा जैसा मैंने पहले बताया गुट निर्पेक श्चिता आंदोलन की आलोचना बारंबार इस बात को लेकर होती है कि ये उन देशों का गुट है जो अवसरवादी है अवसरवादिता को ये प्रोचसाहित करती है अर्था जब जिससे हमको अपना हित साधना हो हम उधर चले जाएं जो उचित नहीं है तो कुछ आलोचकों द्वारा इस आंदोलन को अवसरवादी नीती का आंदोलन कहा जाता रहा है पाँचवा गुट निर्पेक श्चित आंदोलन में वे देश जुड़े हैं जो कुछ सिध्धानतों का पालन करती है उन सिध्धानतों का मैंने पूर में जिक्र किया हुआ है जैसे किसी सैनिक गुट में शामिल ना होना जैसे किसी सैनिक अड़े के अनुमती ना दिया जाना आदी आदे लेकिन इसके बावजूद कई बार ऐसा हुआ है जब गुट निर्पेक्स आंदोलन से जुड़े हुए देशों के बीच में ही हितों को लेकर टकराओ है खटास है, कड़ुआ हट है तो उस हद तक ये आंदोलन एक संगठित आंदोलन नहीं दिख पाता अगली आलुचना का बिंदू कि ये जो आंदोलन है, इसका आधार नैतिक है मात्र नैतिक व्याभारिक्ता पे ये पुक्ता नहीं है व्याभारिक्ता की बात करें तो ये गैर व्याभारिक है आव्याभारिक है जो भी इस तरह के आंदोलन नैतिक आधार पे होते हैं वेस्थाई नहीं होते उसका कोई व्याभारिक आधार व्याभारिक पहलू होना जरूरी हो तो उस हज तक ये अंदोलन सफल नहीं रहा है जहां केवल नतिकता की बात की जाती हो अधफलता का अगला उदाहरन कि बहुत सारे गुट निर्पेश देश जो इस अंदोलन से जुड़े हैं ऐसा दिखा गया है परोग शुरूप से वे महाशक्तियों से सैने सहायता ले रहा है परोग शुरूप से वे इन महाशक्तियों से आर्थिक सहायता ले रहा है और साथ ही तक्नीकी सहायता ले रहा है जहां तक सहायता लेने की बात है इसमें कोई गलत नहीं है कुछ गलत नहीं है लेकिन वो किसी खास खेमे से जुड़ के ऐसा कर रहे है चाहे वो सोविय संग का खेमा हो चाहे वो अमेरिकी खेमा हो और सैनिक सहायता किसी ऐसे राष्टों से लेना गुट निर्पेश्टा की भावना को प्रभावित करता है दुश प्रभावित करता है असफलता के लिए अगला बिंदु जो आलुचकों के द्वारा दिया जाता है वो यह है कि इसमें कई ऐसे राष्ट जुड़ गये हैं इस अंदुलन में जिनका गुट निर्पेश्टा की भावना से कुछ लेना देना नहीं जिनका गुट निर्पेश्टा के आदर्ष पे कतई विश्वास नहीं है लेकिन फिर भी वो इसमें आ गये हैं मातर सदस्य संख्या अपनी दर्ज कराने के लिए विश्वास नहीं है नैतिक रूप से वे उसके लिए प्रेरित नहीं है नैतिक रूप से वे उसके लिए तैयार नहीं है तो ऐसे राष्टों का जुड़ना इस बात को सावित करता है कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन असफल रहा है अपने उस देशों में असफल रहा है वास्तों में गुट निर्पेक्षता को जैसा प्रारम में प्रतिपादित किया गया है उसका कई सदसिक देश पालन नहीं करते हैं उसमें विश्वास नहीं करते हैं ये साबित करता है कि गुट निर्पेक्ष्टा अंदोलन उस हज तक असफल रहा है गुट निर्पेक्ष्टा क्या है उसके उद्देश क्या थे उसको विदेश नीती का एक अहम हिस्सा बनाये जाने के कारण क्या थे और किस हज तक गुट निर्पेक्ष्टा नीती का पालन करते हुए हम अपनी विदेश नीती में सफल हुए या असफल हुए इसमें आलोजकों के भी बियान हमने समझने की कोशिश की और ये देखा कि कुछ लोगों का जहां तर्क है कि गुट निर्पेख्षता ने भारत को एक सफल राष्ट के रूप में विश्वराज नीती में खड़ा किय है वहें कुछ लोग के कुछ अन्य विचार थे और उनका कहना था कि गुट निर्पेख्षता संभवता तटस्थता की नीती है खेर कुल मिलाकर भारत के पहले साट सत्तर वर्ष के काल में तटन्ता के बाद गुट निर्पेख्षता हमारी विदेश नीती का एक अभिन अंग रही और आज भी वो जारी है तो आने वाले समय में गुट निर्पेख्षता का कैसा भविश्य हम देखते हैं किस हद तक इसके जारी रहने के संभावना है इस पर भी विद्वानों का कुछ मत है जैसा मैंने बताया है कुछ विद्वान इसे दिशाहीन आंदोलन मानते हैं कुछ इसे प्रासंगिक्ता की बात कहते हुए उचित मानते हैं और उनका मानना है कि ये आगे भी जारी रहेगा देखा जाए तो गुट निर्पेक्षता या गुट निर्पेक्ष आंदोलन की आज भी प्रासंगिक्ता है आज भी वह उतना ही महत्पूर्ण है जितना पूर्व के काल में था शीत युद्ध समाप्त तो हो गया है पर पूर्ण रूपेंड नहीं पूरी तरह से समाप्त नहीं हुआ जैसे उपनिवेश्वाद ने नए उपनिवेश्वाद को नव उपनिवेश्वाद को जन दिया उसी प्रकार हम देखेंगे कि शीत युद्ध समाप्त तो हुआ विश्व एक धुरुवी हुआ लेकिन वर्तमान परिप्रेक्ष में यदि हम यूक्रेन की बात करें यूक्रेन और यूस के बीच के युद्ध की बात करें तो हम समझ सकते हैं कि कहने को विश्व में शीत युद्ध समाप्त हो चुका है लेकिन अब अपने दूसरे रूप में वो सामने आ रहा है आज भी सोवियत संग का खेमा तो नहीं रहा लेकिन रूस का एक खेमा या रूस एक महाशक्ति के रूप में सामने आ रहा है और रूस की जिस तरीके से यूक्रेन से लड़ाई चल रही है रूस ने जिस तरह क्रीमिया और कुछ अनिक खेत्रों पर जॉर्जिया और अनिक खेत्रों पर अपना प्रभाव बनाने की कोशिश की है उसको लेकर अमेरिका हमेशा सक्त कदम उठाते रहा है और उसके अलावा भी इस घटना करम के अलावा भी 1990 के बाद के घटना करमों का जिसका मैंने पूर में अलग अलग ध्यावे में जिक्र किया है जिसमें Middle East का क्षेतर मूल रूप से शामिल है मध्यपूर एशिया का क्षेतर जिसमें शामिल है जिसका हाँ पर तेल को लेकर कई लड़ाईयां हो चुकी है इसराइल का क्षेतर जिसमें शामिल है उससे ये बात साफ है कि रूस और अमेरिका हमेशा एक दूसरे के विरोधी खेमे में रहेंगे और तकरार सतत बनी रहेगी और ऐसी स्थिति में गुट निर्पेक्ष्टा प्रासंगिक हो सकता है दुनिया में विविन खेतरों में गुट बाजी बढ़ रही है जदि आप सतत रूप से रूस यूक्रेन के युद्ध से अपने को वाकिफ कर रहे हैं तो आप पाएंगे कि ये नकुछ नहीं है बलकि गुट बाजी है कौन किस गुट का पक्ष लेगा इसको लेकर विश्व राजनीती बहुत गहमा गई है भारत का भी पक्ष अमेरिका और सोवियत संग अमेरिका और रूस दोनों जानने को सुख है और भारत ने कुछ इस तरह का अपना स्टैन लिया है इस मामले में जिसे हम गुट निर्पेख्षता का ही एक प्रमान कह सकते हैं इसलिए गुट निर्पेख्षता प्रासंगिक है आज खेतरी गुट बाजी उसकी जगा हम यह कह सकते हैं कि खेतरी सहयोग की जरूरत है तीसरे दुनिया के देश जिसमें नवोधित राष्ट शामिल हैं अफरीका और एशिया के अधिकतर राष्ट शामिल हैं उनके लिए अंदुलन आज भी बहुत महत्वरकता है निर्गुट अंदुलन के रूप में पिछडे और विकसित देशों की चेतना को जगाने में उनकी चेतना को आंदुलित करने में इसने बहुत भुमिका निभाई है बहुत महत्वर्ण भुमिका निभाई है गुट निर्गुट निर्गुष्टा ने उन्हें ये आज़ादी दी है कि वे स्वतंत रहते हुए अपने विचार स्वतंत रहते हुए विकसित होते रहें और यही आज की जरूरत है खासकर तीसरी दुनिया के देशों को पहली दुनिया अमेरिका का खेमा कहलाता था फर्स वर्ल्ड दूसरी दुनिया सोविय संग का खेमा कहलाता था और तीसरा जो खेमा था जिसमें अधिकतर गुट निर्पेक्ष देश शामिल से निर्धन राश शामिल से अविकेसित राश शामिल से वह तीसरी दुनिया कहलाता था संख्षेप में हम कह सकते हैं कि स्वतंत्र विदेश नीति के रूप में गुट निरपेक्ष आंदोलन की उपियोगिता प्रासंगिकता सतत रूप से बनी रहेगी अनंतकाल तक बनी रहेगी और इसी के तो कारण इसकी संख्या बढ़ती ही जा रही है जैसा मैंने पूर में बताया वर्तवान में 120 सदस्ट इस आंदोलन के साथ जुड़े हुए हैं 120 सदस्ट राष्ट और कुछ देशों ने इसकी सदस्टता के लिए आवेदन कर रखा है और आपको ये जानना जरूरी होगा कि रूस भी गुट निरपेक्ष आंदोलन की के लिए उत्सक है और उसमें आवेदकों में शामिल है इस वकार अब गुट निरपेक्ष ता भारत की विदेशनीती आदी को समझने के बाद अम हम कुछ खेत्री मुद्दों पर आते हूं खेत्री मुद्दे जिनका विदेशनीती से तालुकात है अर्थात भारत के संबं के बारे में परोसी देशों से संबंद के बारे में समकाली दक्षिन एशिया के इतिहास में पढ़ा उसके अलावा अन्य अध्यायों में भी हम लगातार इसका अध्यान करती रहे हैं पर यहां पर विदेशनीती के मद्दे